Hello everyone, I am Amit Kumari, your educator, welcomes you all on my channel. जैसा कि आप जानते हैं कि हम चैप्टर थ्री कर रहे हैं जिसमें हम कुछ agrarian reforms के बारे में पढ़ चुके हैं। आज जो हम पढ़ेंगे उसमें क्या होगा कि agrarian reforms की क्या achievements थी, यानी कि क्या उपलब्धियां हासिल हुई हमें वो रिफॉर्म्स लाने की वजह से। ठीक है, इसको हम एक और नाम से जानते हैं green revolution. तो टाइम बर्बाद किए बिना हम टॉपिक स्टार्ट करें, तो लेट्स स्टार्ट। देखिए, green revolution दो वर्ड से मिलकर बना है। ग्रीन का मतलब होता है क्रॉप्स। यहाँ ग्रीन का मतलब हरा नहीं है, ये जो ग्रीन वर्ड लिया गया है ये क्रॉप्स से लिया गया है, यानी कि फसल से। आप सब जानते हो जो हमारी फसल है वो नॉर्मली ग्रीन कलर की होती है, आप सभी ने खेत देखे हैं, हरे हरे होते हैं, तो इसीलिए green revolution वर्ड जो आया वो हरे यानी कि खेती हरियाली से आया। और रेवोल्यूशन का मतलब होता है स्पर्ट, यानी कि उछाल, यानी कि बढ़ जाना, बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाना। तो green revolution का मतलब क्या बना कि जब हमारी फसल यानी कि हमारी क्रॉप्स के प्रोडक्शन में बहुत ज़्यादा उछाल आया, यानी कि बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुई, तो उसे हम कहते हैं green revolution. जब गवर्नमेंट ने कुछ रिफॉर्म्स बनाई थी, जैसे कि हम पढ़ चुके हैं टेक्निकल इंस्टीट्यूशनल जनरल रिफॉर्म्स, इनकी वजह से हमारी क्रॉप्स की जो प्रोडक्शन थी, पैदावार थी, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई। तो आज हम पढ़ेंगे कि इस green revolution के आने से हमारी कंट्री को क्या फ़ायदा हुआ या क्या नुकसान हुआ। तो इसमें सबसे पहला आता है achievements. ठीक है, अचीवमेंट का मतलब क्या उपलब्धियां हासिल हुई हमें। देखिए, फेस इसके दो थे। फेस का मतलब चरण, दो चरणों में ये हुआ। पहला चरण जो था वो आया था आपका सिक्सटीज एंड सेवेंटीज के मिडल में, साठ से मतलब उन्नीस सौ साठ से उन्नीस सौ सत्तर के दशक का ये टाइम पीरियड था, जहां पर green revolution आया तो जरूर, लेकिन यहाँ पर दिक्कत क्या थी कि सबसे ज्यादा जो फोकस किया गया था वो सिर्फ दो चीजों के प्रोडक्शन पे किया गया था, वीट के प्रोडक्शन पे एंड राइस के प्रोडक्शन पे, यानी गेहूं और चावल सबसे ज्यादा उगाया गया, बाकियों के प्रोडक्शन के बारे में इतना ध्यान नहीं दिया गया। और दूसरी बात इसमें क्या थी कि सिर्फ तीन स्टेट्स यानी कि पंजाब, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, सिर्फ यही तीन स्टेट हैं जहां पर green revolution प्रॉपर तरीके से काम करा, यानी कि वहां ज़्यादातर हमारी जो पैदावार थी वो बढ़ी, लेकिन ऑल ओवर इंडिया में जो पैदावार थी वो उतनी नहीं बढ़ पाई। फिर धीरे धीरे वक्त गुजरता गया और हमारा टाइम आया सेवेंटीज से एटीज़ का, जब हमारे कंट्री में green revolution पूरी तरह से फैल गया। मींस इंडिया में हर स्टेट में, हर क-, हर सिटी में, हर विलेज में, जहाँ जहाँ पर भी खेती बाड़ी लोग करते थे, किसान करते थे, वहाँ पर इस चीज़ का इस्तेमाल होने लगा और उनकी प्रोडक्शन में बढ़ोतरी होने लगी। मींस उनकी जो पैदावार थी वो बढ़ने लगी। तो जब ये वाला टाइम पीरियड चल रहा था तो उस समय green revolution के क्या-क्या फ़ायदे हुए हम वो पढ़ेंगे। यानी कि ऑल ओवर इंडिया में जब green revolution आया तो क्या फ़ायदा हुआ किसानों को। सबसे पहला स्पर्ट इन प्रोडक्टिविटी। स्पर्ट का मतलब मैं आपको बता चुकी हूँ उछाल, यानी कि इंक्रीज। जो प्रोडक्शन था वो एकदम से दुगना तिगना बढ़ने लगा।
बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होने लगा, क्योंकि गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे रिफॉर्म्स बना दिए थे जैसे कि सस्ते दामों पर उनको अच्छे बीज, अच्छी फर्टिलाइजर्स और अच्छे पेस्टिसाइड, कीटनाशक दवाइयाँ वगैरह मिलने लगी, जिसकी वजह से किसानों की जो फसल थी वो पैदावार अच्छी होने लगी। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि ये ऐसा दौर था जब हमारा प्रोडक्शन जो था वो दुगना तिगना बढ़ने लगा। आप देख सकते हैं, मैंने एक एग्जाम्पल लिया है गेहूं का। आप देखिए कि 2018 और 19 में हमारी जो गेहूं की प्रोडक्शन है वो कितनी है, 3408 किलो पर हेक्टर, और जबकि 1951 में ये सिर्फ कितनी थी, 660 किलोग्राम। तो आप देख सकते हो कि कितना ज़्यादा इंक्रीमेंट आया है प्रोडक्शन में। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपके बुक में दिए होंगे राइस के, वेज के, आप वो भी याद कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्या फायदा हुआ हमें green revolution का कि सब्सटैंशियल राइज होने लगा, यानी कि बढ़ा, बढ़ोतरी होने लगी किसमें, एग्रीरेज में। इसका मतलब होता है एरिया अंडर कल्टीवेशन, यानी कि ऐसा कितना एरिया है जहां पर आप कल्टीवेशन कर सकते हो, यानी कि आप फसल की उपजा उपजाऊ कर सकते हो, मतलब फसल उगा सकते हो। तो जब एच वी वाई आया, यानी हाई यील्डिंग सीड्स आई ना, तो गवर्नमेंट ने क्या किया कि अच्छी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना किसानों को सिखाया, जिसकी वजह से उनकी पैदावार बढ़ने लगी। अब उनको क्या होने लगा कि पहले के टाइम पर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी जिसे हम कहते हैं फैलोइंग। ठीक है, अब वो प्रॉब्लम खत्म हो गई, यानी हम कह सकते हैं कि 1970 से 80 के दशक में फैलोइंग जो थी वो एलिमिनेट हो गई, यानी कि खत्म हो गई। अब ये फैलोइंग होता क्या है, देखिए फैलोइंग का मतलब होता है कि जब हम एक फसल उगाते हैं और उसकी कटाई कर लेते हैं, उसके बाद जब हम दूसरी फसल के बीज उसमें डालते हैं, ज़मीन में बोते हैं बीज को, तो उस समय आपकी पहली वाली फसल की कटाई की वजह से उस ज़मीन में जो उपजाऊपन यानी कि जो फर्टिलिटी होती है वो कम हो जाती है। तो जैसे ही आप तुरंत उसके ऊपर दूसरे वाले बीज डालोगे और उसको उगाने की कोशिश करोगे तो पैदावार यानी कि प्रोडक्शन उतना नहीं हो पाता। ठीक है, तो किसानों को क्या करना पड़ता था कि एक फसल की कटाई के बाद दूसरी फसल को उगाने से पहले कुछ टाइम के लिए अपनी ज़मीन को खाली छोड़ देना पड़ता था, मतलब वो कुछ भी नहीं उगाते थे उस टाइम में। तो उस टाइम पे किसानों को नुकसान होता था। सपोज उन्होंने एक महीने के लिए ज़मीन को खाली छोड़ा है तो एक महीने तक कुछ भी प्रोडक्शन नहीं हो रहा है ना, तो उनको नुकसान होता था। लेकिन जैसे ही एच वी वाई आया यानी कि green revolution आया, तो अच्छी प्रोडक्शन होने लगी, क्योंकि उन किसानों को फर्टिलाइजर्स अच्छे मिलने लगे, अच्छी सीड यानी कि अच्छा बीज उन्हें मिलने लगा, जिससे कि उनको फ़ायदा होने लगा। अब उनको एक फसल की कटाई के बाद दूसरी फसल को उगाने से पहले जो बीच में टाइम गैप छोड़ना पड़ता था उसको छोड़ने की ज़रूरत नहीं रही। ठीक है, वो लगातार फसल उगाते जाते थे, जिससे कि उनका प्रोडक्शन बढ़ता चला गया। नेक्स्ट आता है shift from subsistence farming to conventional farming. Subsistence farming मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, इसका मतलब क्या होता है कि जब हम यानी कि किसान जब फसल उगाता है तो उस फसल को वो खुद ही खा लेता है, मीन्स कंज्यूम कर लेता है, वो उसको मार्केट में बेचने नहीं जाता। वो क्या करता है, सबसिस्टेंस यानी कि जीवन जीने के लिए वो फसल उगाता था। लेकिन जैसे जैसे green revolution आया, प्रोडक्शन इतनी ज़्यादा होने लगी कि किसानों के पास खुद कंज्यूम करने के बाद भी काफ़ी फसल बच जाती थी। अब उस फसल को वो वेस्ट तो नहीं करेंगे, तो वो क्या करने लगे, उस फसल को मार्केट में बेचने लगे। और जैसे जैसे वो मार्केट में बेचने लगे, उन्हें उस फसल का अच्छा खासा इनकम मिलने लगी उस फसल से, तो उसे हम कहेंगे कन्वेंशनल फार्मिंग। अब वो जो किसान थे वो चेंज हो गए, शिफ्ट यानी चेंज हो गए। कहाँ शिफ्ट हो गए? कन्वेंशनल फार्मिंग की तरफ। यानी कि अब वो फसल सिर्फ खाने के लिए नहीं उगाते थे, वो फसल बेचने के लिए भी उगाने लगे ताकि उनको अच्छी मोटी कमाई होने लगे, हो जाए। ठीक है, नेक्स्ट आता है कि green revolution के आने से जो फार्मर यानी कि किसान था, उसकी सोच में, आउटलुक का मतलब होता है उसकी सोच में परिवर्तन आने लगा। कैसा परिवर्तन? देखिए, जब उसने मार्केट में अपनी फसल बेचनी शुरू की और उसको अच्छी कमाई होने लगी, तो वो समझ गया कि मेरी जो क्रॉप्स है वो सिर्फ खाने के लिए नहीं है, मैं उसे मार्केट में बेचकर अच्छी कमाई कर सकता हूँ, जिससे कि मेरा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ सकता है। तो उसका जो नज़रिया था ना, पहले वो खेती बाड़ी को कम आंकता था, वो कहता था खेती बाड़ी इतनी अच्छी चीज़ नहीं है, इतना अच्छा एम्प्लॉयमेंट यहाँ नहीं है, लेकिन उनका नज़रिया चेंज होने लगा जब उन्हें अच्छी कमाई होने लगी। तो इसकी वजह से किसानों की जो सोच थी उसमें भी परिवर्तन होने लगा। And then last, self sufficiency in food grain production. Self sufficiency का मतलब होता है आत्मनिर्भर होना। जब किसान सॉरी जब अंग्रेज हमारे देश को छोड़ के गए थे तो उस टाइम पर हमारे जो किसानों की हालत थी वो बहुत ख़राब थी, क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी दूसरी वीडियोस में बता चुकी हूँ कि उनसे नील की खेती ज़बरदस्ती करवाई जाती थी, इंडिगो, ठीक है। नील की खेती करवाने से उनकी जो ज़मीन थी वो बंजर हो गई और वो ज़्यादा के ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे थे, ठीक है, गेहूँ चावल वगैरह नहीं उगा पा रहे थे। लेकिन जैसे ही green revolution आया, उनकी ज़मीन की उपजाऊपन बढ़ने लगा, मतलब उनकी फर्टिलिटी बढ़ने लगी और वो अच्छे से प्रोडक्शन करने लगे। जितना ज़्यादा प्रोडक्शन होने लगा उतने ज़्यादा वो आत्मनिर्भर होने लगे। अब उन्हें सरकार से कुछ पैसा या गेहूं चावल फ्री में लेने की ज़रूरत नहीं थी या किसी और से उधार लेने की ज़रूरत नहीं थी, वो आत्मनिर्भर होने लगे क्योंकि उनकी जो प्रोडक्शन थी वो इम्प्रूव होती चली गई, ठीक है। तो ये कुछ फ़ायदे थे green revolution के। इसके बाद टॉपिक आता है कि क्या green revolution ने हमें उतना फ़ायदा दिया जितना हम चाहते थे, या इसकी कुछ सीमाएं थी। तो इसमें हम देखेंगे लिमिटेशंस, यानी कि green revolution जो था उसने नो डाउट कि उसने हमारी कंट्री की सिचुएशन को इम्प्रूव किया, फार्मर्स की सिचुएशन को इम्प्रूव किया, लेकिन कुछ कमियां थी उसमें, जैसे कि फर्स्ट लिमिटेड क्रॉप्स, यानी कि green revolution का मोटिव था कि इंडिया में जितनी भी तरह की क्रॉप्स हैं उन सभी की प्रोडक्शन बढ़े, लेकिन एक्चुअल में हुआ क्या कि सिर्फ वीट और राइस की प्रोडक्शन है जो ज़्यादा बढ़ी, बाकी सारी फसलों की प्रोडक्शन उतनी नहीं बढ़ पाई।
सेकंड आता है अनइवन स्प्रेड। अनइवन स्प्रेड का मतलब कि इंडिया में जितनी भी जगहें हैं उन सभी जगह पर जो green revolution था उसने सही तरीके से काम नहीं किया। मीन्स हरियाणा, महाराष्ट्र, पंजाब जैसी स्टेट्स में तो green revolution बहुत अच्छे से काम किया, बहुत ज़्यादा यहाँ पे प्रोडक्शन बढ़ा, बहुत ज़्यादा किसानों को फ़ायदा हुआ, लेकिन उड़ीसा, बिहार जैसे जो स्टेट्स थी वहाँ पर प्रोडक्शन में कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ा। वो पहले भी गरीब थे और बाद में रेवोल्यूशन के बाद भी उन लोगों की जो कंडीशन थी वो सुधरी नहीं। फिर नेक्स्ट आता है limited farming population. Limited farming population का मतलब कि जो हमारी green revolution था वो सिर्फ लिमिटेड लोगों को, पॉपुलेशन मीन्स लोग और लिमिटेड यानी सीमित, सिर्फ कुछ ही लोग थे जिनको वो बेनिफिट दे रहा था, यानी कि वो ज़्यादातर किन के लिए फ़ायदेमंद था, रिच पीपल के लिए। गरीब जो किसान थे उनके पास प्रॉपर फैसिलिटीज़ नहीं थी, उतना पैसा नहीं था कि वो हाई लेवल की सीड्स और फर्टिलाइजर्स खरीद पाए, और जो क्रेडिट अवेलेबल हो भी रहा था उसका इंटरेस्ट वो नहीं चुका पा रहे थे, जिस वजह से वो अच्छी प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे थे। और जो अमीर किसान था वो तो फटाफट से पैसा देकर अच्छी, अ, फैसिलिटीज़ का इंतज़ाम कर पा रहा था, इसीलिए उसकी प्रोडक्शन बढ़ पा रही थी, बट गरीब किसान तो गरीब ही रह गया। नेक्स्ट जो इसमें डिफरेंस आया वो क्या था, जो सबसे बड़ा लिमिटेशन आया वो ये कि यहाँ इकोनॉमिक को डिवाइड किया, डिवाइड मतलब बांट दिया। जो अमीर किसान थे वो और अमीर होते चले गए और जो छोटे या गरीब किसान थे वो और गरीब होते चले गए, क्योंकि हाई लेवल के सीड्स, फर्टिलाइजर्स, ट्रैक्टर, कंपाइलर, ये सब चीज़ें खरीदने के लिए पैसा चाहिए, या इनको रेंट पर भी अगर यूज़ करना है तो भी पैसा चाहिए। अब पैसे के लिए वो क्या करते थे, जाकर नाबार्ड से या कहीं से लोन लेते थे और फिर उस लोन की पेमेंट नहीं कर पाते थे या फिर उस लोन के इंटरेस्ट को पे नहीं कर पाते थे और फाइनली उन्हें सुसाइड करना पड़ता था। जैसा कि आप सब जानते हो, एक कंडीशन, एक बार ऐसा टाइम आया था जब हमारे किसानों ने बहुत ज़्यादा सुसाइड अटेम्प्ट किए थे, वो सिर्फ इसीलिए क्योंकि अमीर और अमीर हो गया और गरीब और गरीब हो गया। अब इसमें जो एक सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है वो क्या है, क्या इंडिया में एक और green revolution की जरूरत है? Does India need another green revolution? क्योंकि ये सारे लिमिटेशंस तो बता रही हैं कि हमारे किसानों की हालत तो अभी भी नहीं सुधरी, तो क्या हमें एक और फेज चाहिए, यानी हमें एक और बार green revolution लाना चाहिए? तो यस, आंसर है यस। क्यों? क्योंकि हमारे पास अभी भी लो प्रोडक्टिविटी है स्टिल, मतलब आज भी हमारे यहाँ प्रोडक्शन उतना नहीं हो पा रहा जितना होना चाहिए। सेकेंड, डिपेंडेंस ऑन रेनफॉल। आज भी हमारे ज़्यादातर किसान किस पर निर्भर करते हैं? बारिश पर। अगर बारिश नहीं हुई तो फसलों को पानी भी नहीं दिया जाएगा, फसलों को अच्छा पानी नहीं मिलेगा तो अच्छी फसल भी नहीं हो पाएगी, ठीक है। नेक्स्ट आता है इम्प्रॉपर क्रेडिट फैसिलिटी, यानी कि उधार जो दिया जाता है वो अमीर किसानों को तो बड़ी आसानी से दिया जाता है, लेकिन गरीब किसानों को जो उधार था वो आसानी से नहीं मिल पाता, तो उनके पास आज भी क्रेडिट की फैसिलिटी नहीं है, तो और सुधार करने की ज़रूरत है green revolution में। And last is uncertainties of market. Market में आज भी जो किसान अपनी फसल लेके जाता है तो उसे वो रेट नहीं मिलता जो उसे मिलना चाहिए। मतलब कि उसकी जो कई बार हमने सुना है कि गोभी जैसे कॉलीफ्लावर, उसके बोरे के बोरे बिक जाते हैं पचास रुपए में, पूरा का पूरा कट्टा बिक गया सौ रुपए में, क्यों? क्योंकि उनको एक्चुअल जो प्राइस है, उनकी मेहनत का जो प्राइस है वो उनको दिया ही नहीं जाता, ठीक है। और जबकि वही गोभी मार्केट में जब आती है, हम लोगों को, हम आम इंसानों को वो कितनी महंगी मिलती है। इसी तरह से और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। तो इस वजह से हम ये कह सकते हैं कि green revolution में चेंजेस लाने की ज़रूरत है अभी भी, ताकि किसानों की हालत सुधरे। तो यहीं पर आपका टॉपिक एंड आपका चैप्टर भी कवर हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। अगर आपको कोई डाउट हो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना and please do not forget to subscribe my channel. Thank you.